कटाक्ष राज, पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के चक्वार जिले के पठारी छेत्र में नमक कोहुग परवत श्रंखला में हिंदूओं का प्रसित तीर स्थान है। यहाँ पर प्राचीन शिव मंदिर है। इस मंदिर के अतिरिक्ति यहाँ पर और भी मंदिरों की श्रंखलाएं हैं। यह सभी मंदिर दश्वी सतावदी में बनाए गए थे। कहते हैं कि माता पारवती जब सती हुई थी उस समय भगवान शिव की आँखों से टपके आंसों स यहाँ पर सरोवर बन गया था। कहते हैं माभारत काल में पांडव वनवास के दिनों में इन्हीं पहाडियों में आग्यातवास के दोरान आये थे और यहीं वह कुंड है जहां पांडव प्यास लगने पर पानी की खोज में पहुँचे थे। कुंड पर यक्ष का दिकार पानी की तलास में जब नकुल सहदेव, भीम और अरजुन सहित चारो भाई इस कुंड पर आये और यक्ष ने उन्हें आवास दी और कहा कि इस पानी पर उनका अधिकार है अगर पानी लेना है तो उससे पहले उनके प्रशनों के उतर देने होंगे। कोई भी पांडव उन अंत में चारो भाईयों को खोजते हुए युदिश्टर वहां पहुचे और चारो भाईयों को मूर्चित पड़े देख कर पूछा कि ये किस ने किया तब यक्ष ने सारी बात बताई तो युदिश्टर ने कहा कि वे उतर देने के लिए प्रस्तुत हैं तब यक्ष ने उ उन्होंने ही यहां पर शिवलिंग की स्थापना करके उसकी पूजा का आरंब किया था मौर्यवंच के शाशनकाल में इस स्थान पर समराट अशोक ने बौध स्थुब भी वनवाए थे चौथी सताबदी में भारत यातरा पर आए चीनी यातरी फाहियान ने भी अपने यातरा लेखों में इस स्थान का उल्ले किया था कहते हैं कि पर्थम सिख गुरु नानक देव जी भी यहां आये थे मंदिर के पास में एक गुरद्वारे के भी अफशेश मिलते हैं दोस्तो आपको हमारी यह जानकारी कैसी लगी किर्पिया कमेंट सेक्शन में बताएं और हमारे चैनल कौशिक मित को सबस्क्राइब करें